Mr. Vijay सेखर सर्मा, अलिगर्ड उत्तर प्रदेस में बॉर्ण हुए, उसके बाद इन्होंने अपनी स्कूलिंग की और फिर डेली कॉलेज आफ इंजियरिंग दिल्ली में जाके इन्होंने अपनी इंजियरिंग कम्पलीट की इंजियरिंग की पढ़ाई कम्पलीट करने के बाद इनको इंगलिस नहीं आती थी, इनको इंगलिस में बहुत ज़्यादा प्रॉबलम आती थी, खुद Mr. Vijay ने कई बार मीडिया को ये बात बताई, कई बार ये इंगलिस मैकजीन पढ़ते थे या इंगलिस सीखने जाते थे और ये इंगलिस को अच्छी तरीके से सीखना चाहते थे, अब हुआ क्या कि सुरुआत से ही Mr. Vijay ये चाहते थे कि वो कोई कम्पनी बनाएं और बिजनेस करें, साल 2010 में जब इन्होंने पेटियम की अस्थापना की, तो पेटियम इतनी तेजी से ग्रो कर रहा था, जितना क पेटियम बहुत सारे अलग-अलग बिजनेस करने लगा, पेटियम वालेट बन गया, साथ में पेटियम मॉल आया, उसके बाद पेटियम पेमेंट्स बैंक आ गई, उसके बाद बहुत सारी सर्विसेस पेटियम देने लगा, आज की डेट में अगर आप पेटियम एप पे तो आपको सारी चीजें पेटियम में देखने को मिल जाएंगी लेकिन सबसे बड़ी बात ये निकल के आती है कि ये कमपनी कभी भी फायदे में नहीं रही है जी हाँ बिलकुल आपने सही सुना आज तक ये कमपनी कभी भी प्रॉफिट में नहीं रही है इस वीडियो में सबसे बड़ा IPO लेके आती है 18,300 करोड उपये का गली मुहलों में हर जगा आपको पेटियम देखने को मिल जायेगा तो आज की डेट में पेटियम धरासाई क्यों हो रहा है और पेटियम बंद होने की कगार पे क्यों पहुंच गया है पेटियम को इतना नुकसान क्या कि किन कमियों की वज़ा से पेटियम के साथ ऐसा हो रहा है और आप उन चीजों को इंप्रूब करके अपने बिजनेस में इपलिमेंट कर पाएंगे और अपने बिजनेस को एक नई उचाईयों तक पहुंचा पाएंगे तो आपके दिमाग में भी एक क्वेस्चन आ रहा हो तो ये आईपियो भारत देश का सबसे बड़ा आईपियो था क्योंकि लगभग 18,300 करोड रुपए का आईपियो पेटियम ने लौंच किया इसके पहले बिगेस्ट आईपियो का जो रिकॉर्ड था वो कोल इंडिया के पास में था जो लगभग 15,000 करोड से जादा रुप पेटियम के नाम है लेकिन उसी समय पेटियम ने अपनी गलती स्टार्ट कर दी थी पर सुरवात में पेटियम ने अटेंसन तो खीचना चाहा इंबेस्टर्स का लेकिन ये सुरवाती दौर में भी अटेंसन खीचने में कामयाब नहीं हुई थी और पेटियम को मार्केट से जितनी ज़्यादा उम्मीद है थी उतना सब्सक्रिप्शन इनको IPO में आने के बाद देखने को बिलकुल नहीं मिला सुरुआत में जो सेयर्स लगभग 1900 रुपए या 2000 रुपए के होते थे आज उनकी वैलू 70% से भी ज़्यादा गिर गई है और इनकी सेयर्स लगभग 600 से 700 के बीच के आस पास रह गई है जितनी लोगों ने पेटियम में पैसा लगाया सबका पैसा डूप चुका है मतलब कुल मिलाके ये कंपनी ग्रोफ देने के बजाय उनके सेयर्स की वैलू लगातार गिराती जा रही है और आज उनकी वैलू 70% से भी ज़्यादा गिर चुकी है अब यहाँ पे क्या है कि पेटियम इंडिया में बहुत बुरी तरीके से श्ट्रगल करती नजर आ रही है पेटियम मॉल की बात करें तो औलेडी फेल होने के कगार पे चला गया है जितने ये कॉमर्सेलर्स पेटियम मॉल पे जाके सेल करते थे उनके orders लगातार कम होते चले गए और इस समय तो बहुत कम order वहाँ पे देखने को मिल रहे हैं मिस अगर बात करें तो एक तरीके से Paytium Mall भी इनका fluff हो गया Paytium को लग रहा था कि आगे वो अपने losses को recover कर लेगा लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं Paytium को सबसे ज़्यादा उमीद अपने Paytium Payment Bank से थी लेकिन हाल में ही आपको मालुम होगा कि RBI ने Paytium Payment Bank पे एक बड़ा restriction लगा दिया कि अब इसमें ये नए accounts open नहीं कर सकते हैं खेर इस से Paytium को कोई खास फर्क तो नहीं पड़ा लेकिन आगे चलके जो Paytium की एक बड़ी planning थी जिससे ये साइद losses से recover कुछ कर पाते वो धरासाई हो गई क्योंकि Paytium इसी अप्रेल मई के दोरान Small Finance Bank के लिए apply करने वाला था क्योंकि RBI का rule है कि कोई भी payment bank जब 5 साल काम कर लेगी उसके बाद ही वो Finance Bank के लिए apply कर सकती है तो Paytium को लग रहा था कि लगभग 5 साल तो पूरे हो गए इसी मैई जून 2022 में ये Small Finance Bank के लिए apply कर देते एक बार अगर इनको RBI की तरफ से license मिलता तो फिर ये Finance में deal करते और साइद बाद में कुछ losses से recover कर पाते लेकिन apply करने से पहले ही Paytium को एक तगड़ा जटका RBI ने दिया और Paytium Payments Bank में नए account खोलने पे रोक तो लगा ही लगाई साथ में audit का भी notice जारी कर दिया इस तरीके से Paytium की share value और ज़्यादा धरासाई हो गई अब है क्या साल 2021 की बाद करें तो Paytium का नुकसान लगभग 1701 करोड उपय था और अगर साल 2020 की बाद करें तो लगभग 2942 करोड का नुकसान Paytium को हुआ था ये कंपनी पिछले 8 साल से लगातार loss में चल रही है और कभी भी अपने आपको recover नहीं कर बाई अब आप सोच रहे होंगे कि जब Paytium आपको गलियों में मुहलों में देखने में मिल जाता है किसी भी shop पे जाएं आपको Paytium का UPI दिख जाएगा पेटियम का payment bank दिख जाएगा तो ऐसा Paytium के साथ में हो क्यों रहा है इसका दो सबसे बड़ा region है पहला तो Paytium का valuation ही गलत किया गया था Paytium एक महा IPO बनके इंडिया में आया तो था लेकिन इसका जो valuation था वो गलत था गलत estimation लिया गया था जिसकी वज़ा से कभी भी Paytium के shareholder फायदे में नहीं गये और उनका पैसा डूबता ही चला गया दूसरा सबसे बड़ा region जो है वो ये है कि Paytium ने सुरुवात में तो cash burn किया अपने users को offer दिया और सुरुवाती दौर में attention ले लिया customers का और बहुत तेजी से grow करने लगी लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे Paytium के losses बढ़ रहे थे Mr. विजय सेखर ने क्या किया value नहीं देते हैं या customer को नहीं लगता कि आप जो offer दे रहे हैं वो real है तो धीरे धीरे customer attention कम होता चला जाता है और यही कुछ हुआ Paytium एप के साथ में आज की date में Paytium पहले जैसे cash back देता था या offers देता था वो आपको देखने को सायद नहीं मिलेंगे अब गलत IPO साथ में cash back ना करना अच्छे offer ना देना ये regions मिलके Paytium को और नुकसान में ले गए क्योंकि यहां पे एक तो shareholder को नुकसान हो रहा है साथ में customer attention भी नहीं मिल लहा है और उसके बाद RBI की notice भी मिली तो कुल मिला करके Paytium डूबता हुआ नजर आ रहा है अगर Paytium की हालत ऐसे ही रही तो जादा दिन Paytium चल नहीं पाएगा अब यहां पे विजे सेकर सर्मा को ही सोचना पड़ेगा कि इसमें क्या नया फामूला बन सकता है क्योंकि अगर Paytium को Small Finance Bank मिल गई होती तो सायद यह थोड़ा grow भी कर पाते लेकिन अभी तो Paytium Payment Bank में ही notice issue हो गई है कि further account open नहीं होगा और इनका audit किया जाएगा तो जो June में यह apply करने वाले थे वो भी इनका concept fail हो गया क्योंकि 5 साल बार तो यह apply कर सकते थे Finance Bank के लिए लेकिन अभी तो Payment Bank में भी audit लगी हुई है अब यहाँ पे Paytium की जो position है वो बहुत ज़ादा खराब हो चुकी है तो अगर अभी भी आप Paytium से उमीद लगाए बैठे हैं तो सायद Paytium इसमें खरा नहीं उतर पाएगा बात करेंगर किसी company की तो देखिए दोस्तो अगर आप किसी company को चलाते हैं तो आपकी policy और आपके offers यह बहुत माइने रखते हैं अगर customers को आप real value, real offer नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं तो आज की rate में बहुत जादा दिन तक आप market में रुक नहीं पाएंगे और यही हाल हुआ Paytium के साथ में जिसकी वज़ा से Paytium आज डूबने के कगार पे आ चुका है तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि Paytium के साथ ऐसा क्या हो रहा है जो Paytium के हालत इतनी खराब हो चुकी है तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी Thank you so much for watching